Hey guys, welcome to my channel. Operating system की सीरीज़ में आज का हमारा टॉपिक है प्रोसेस स्टेट डायग्राम। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है कॉलेज के एग्जाम के लिए भी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी। तो इस वीडियो को जो है आप लोग ध्यान से सुनना और अगर कोई भी डाउट हो जाए तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल पूछ सकते हो। ओके, तो वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले गाइस एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे। तो process State Transition Diagram क्या है? ये एक जस्ट एक मॉडल है यूज़र अंडरस्टैंडिंग के लिए, मतलब ये एक डायग्राम है जो एक ओवरव्यू देता है कि हमारा जो प्रोसेस है वो क्रिएशन से लेकर के कंप्लीशन तक जो है कौन-कौन से स्टेजेस से जो है वो पास हुआ। तो ये इसी को बोलते हैं प्रोसेस स्टेट डायग्राम के जो हमारा प्रोसेस है वो सेकेंडरी मेमोरी में है, फिर उसके बाद वो मेन मेमोरी में आया, वो क्रिएट हुआ, फिर उसके बाद जो है वो एग्जीक्यूट हो रहा है, फिर उसके बाद वो डिलीट हो रहा है। इस तरीके का जो सारा ओवरव्यू है वो इस हम लोग जो है ट्रांजिशन डायग्राम से जो हम लोग को पता चलता है। तो जो हमारा प्राइमरी जो स्टेट है प्रोसेस का वो है ये स्टेप्स जो यहाँ पे लिखे हुए हैं, new state, ready state, running state, wait and block state और terminate state. ये जो है प्राइमरी states हैं जो एक प्रोसेस जो है इन सबसे पार होता है। इसके बाद भी हम लोग आगे भी देखेंगे और भी जो है states हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं न्यू states. तो न्यू state मीन्स वो स्टेट जब हमने प्रोसेस को क्रिएट किया, जब हम लोग प्रोसेस को क्रिएट करते हैं तो ये क्रिएट, तो जब हमने प्रोसेस को क्रिएट किया मीन्स ये जो है ये सेकेंडरी मेमोरी है। ओके, तो अभी जो अगर हम लोग बोलेंगे कि हमारा प्रोसेस जो है वो न्यू स्टेट में है, इसका मतलब हमारा प्रोसेस जो है वो सेकेंडरी मेमोरी, अभी तक वो मेन मेमोरी में नहीं आया है और प्रोसेस जो है हमारा बस अभी क्रिएट हुआ है। अब क्या करना है हम लोग को, प्रोसेस को तो हम लोग को एग्जीक्यूट करवाना होता है, तो उसके लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, ready state में प्रोसेस को लाएंगे। अब हम लोग ये जो न्यू स्टेट है ये हमारा सेकेंडरी मेमोरी है और ये ready state जो है ये है हमारा मेन मेमोरी। ओके, तो यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है कि हम लोग जो है प्रोसेस को क्या कर रहे हैं, सेकेंडरी मेमोरी से मेन मेमोरी में ला रहे हैं, मतलब रैम के अंदर ला रहे हैं। तो सेकेंडरी मेमोरी से सारे प्रोसेस को तो रैम में नहीं लाएंगे, सेकेंडरी मेमोरी तो काफ़ी बड़ी होती है और हमारा रैम जो है वो लिमिटेड होता है। तो जो भी प्रोसेस हम लोग को रैम में लाएंगे तो वो कुछ प्रोसेस होंगे, तो ये हम लोग रैम में लाएँ। तो कौन लाता है ये हमारे प्रोसेसेस को रैम में? ये लाता है long term scheduler. तो यहीं से ये जो कॉन्सेप्ट है long term scheduler का ये जनरेट हुआ कि सेकेंडरी मेमोरी से प्रोसेस को रैम में कौन लाता है, long term scheduler. ओके, अब हम हमारा सेकेंडरी मेमोरी, अभी तक हमारा प्रोसेस जो है ready state में है। ready state से क्या होता है, हम लोग को प्रोसेस जो है रनिंग स्टेट में लाता है। ready state में भी हमारे पास बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। सपोज़ अगर इसमें हमारे पास बहुत सारे प्रोसेस है, सौ प्रोसेस है न्यू स्टेट में क्योंकि ये सेकेंडरी मेमोरी है, और हमारे पास ready state में लेट सपोज़ दस ही प्रोसेस है, तो दस प्रोसेस को जो है हम लोग को, दस प्रोसेस को तो हम लोग को यहाँ पे सबको एग्जीक्यूट करवाना होगा। तो कौन से प्रोसेस को, कितने प्रोसेस को हम लोग रनिंग स्टेट में लेके जाएंगे, ये टोटल डिपेंड करता है कि हमने कौन सा प्रोसेसर यूज़ किया हुआ है। अगर हमने यूनी प्रोसेसर लगाया हुआ है तो हम लोग एक ही, एक टाइम पे एक ही प्रोसेस को लेके आ सकते हैं। अगर हम लोगों ने मल्टी प्रोसेसर यूज़ किया है तो हम लोग जो है अकॉर्डिंग टू कि कितने सीपीयू है हमारे पास उतने हम लोग प्रोसेस को ला सकते हैं। तो ये रनिंग स्टेट क्या है, ये बेसिकली जो है ये सीपीयू है। तो गाइज हम लोग यहाँ पे अभी कंसीडर करके चल रहे हैं कि हमारे पास जो है यूनी प्रोसेसर है, मतलब मीन्स हमारे पास एक ही सीपीयू है। तो ready state में जितने भी प्रोसेस होंगे उसमें से हम लोग सिर्फ एक ही प्रोसेस को एक टाइम पे रनिंग स्टेट में ला सकते हैं, क्योंकि जो मल्टी प्रोसेसर का कॉन्सेप्ट है इससे पहले की वीडियो में हम लोग देख चुके हैं। मल्टी प्रोसेसर रहेगा तो उसके हिसाब से एग्जीक्यूट होगा, लेकिन जो हम लोग को सिलेबस में है वो अभी यूनी प्रोसेसर के बेस पे है। तो अभी हम लोग यही समझेंगे कि हमारे पास सिर्फ एक ही सीपीयू है। ओके, तो ready state में हमारे पास जितने भी प्रोसेस है उनमें से हम लोग किसी एक प्रोसेस को ही रनिंग स्टेट में ला सकते हैं। इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं शेड्यूल करना, डिस्पैच करना। हम लोग प्रोसेस को जो है शेड्यूल कर रहे हैं। शेड्यूल का जो ईजी मीनिंग हुआ वो हुआ selecting, selecting a process for the execution. Execution के लिए अगर हम लोग किसी प्रोसेस को सिलेक्ट करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं शेड्यूल करना प्रोसेस को। तो ये जो है ready state से कौन जो है शेड्यूल कर रहा है प्रोसेस को रनिंग स्टेट के लिए, ये जो है ये कर रहा है short term scheduler. ओके, तो short term scheduler का काम क्या है, मेन मेमोरी से, सॉरी ready state से प्रोसेस को रनिंग स्टेट में लेके जाना। ये भी जो है रनिंग स्टेट, ये भी मेन मेमोरी ही है। ओके, ये सिर्फ जो है हमारा सेकेंडरी मेमोरी था। अभी यहाँ पे जो है रैम के अंदर का काम दिखा रहे हैं। उसके बाद जो है हमारा प्रोसेस जो है रनिंग स्टेट में आ गया। जैसे ही प्रोसेस रनिंग स्टेट में आएगा वो अपना जो है सीपीयू मीन्स अपना वो सीपीयू एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद भी जो है वो terminate हो जाएगा, मीन्स ख़त्म हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे जो है एक और एरो बना हुआ है, उसमें लिखा है प्रायोरिटी और टाइम क्वांटम। इसका मतलब कि जब ऐसा भी तो हो सकता है कि हमारा ready state में कोई ऐसा प्रोसेस आ जाए जिसकी प्रायोरिटी काफ़ी ज़्यादा हो, तो उसको हम लोग ready state में जो है वेट कराने के लिए नहीं रख सकते, उसको हम लोग को तुरंत जो है सीपीयू को देना होगा और फिर सीपीयू उसको एग्जीक्यूट करेगा, तो वो ready state में नहीं रह सकता। लेकिन जैसे हमारा प्रोसेस ready state में आया तो उस टाइम पे रनिंग स्टेट में कोई ना कोई तो प्रोसेस होगा जो कि एग्जीक्यूट कर रहा होगा, तो उसको हम लोग क्या करना होगा, कॉन्टेक्स्ट स्विच करना होगा, मतलब प्रीएम्प्ट करना होगा। किसी भी प्रोसेस को अगर हम लोग ज़बरदस्ती स्टॉप करते हैं तो उसको बोलते हैं प्रीएम्प्ट करना। तो उस केस में क्या होगा, हम लोग जो पहले से जो प्रोसेस रनिंग स्टेट में है उसको हम लोग वापस ready state में लेके जाएंगे और जो हाई प्रायोरिटी वाला प्रोसेस है उसको हम लोग रनिंग स्टेट को मीन सीपीयू को दे देंगे, वो उसको एग्जीक्यूट करेगा। दूसरा केस है यहाँ पे टाइम क्वांटम। हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा था मल्टीटास्किंग का कॉन्सेप्ट, तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि हम लोग को जो है मल्टीटास्किंग में क्या होता था, सीपीयू जो है हर एक प्रोसेस को, जितने भी प्रोसेस उसके पास आ रहे हैं वो हर एक प्रोसेस को कुछ टाइम क्वांटम के लिए ही एग्जीक्यूट कर रहे हैं। लेट सपोज अगर दो सेकेंड है तो सीपीयू के पास जितने भी प्रोसेस आएंगे वो बस सभी प्रोसेस को दो सेकेंड के लिए एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद वो उसको जो है रिलीज़ कर देगा, वो उसके बाद उसको वापस दे देगा। मीन्स अगर प्रोसेस पी वन है तो उसको दो सेकेंड के लिए एग्जीक्यूट किया और जैसे वो ख़त्म हो गया उसका दो सेकेंड, वो प्रोसेस पी टू की तरफ देखेगा, उसको प्रोसेस पी वन से फिर कोई मतलब नहीं होगा। तो उस टाइम पे क्या होगा, जैसे उसने पी वन को एग्जीक्यूट किया, उसकी दो सेकेंड ख़त्म हो गई तो वो टाइम क्वांटम की वजह से फिर से ready state में चला जाएगा और सीपीयू उस टाइम पे दूसरा प्रोसेस पी टू को ले लेगा। अगर इस बीच में जो है वो उसकी जो है एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाती है तो फिर वो टर्मिनेट भी हो सकता है। ओके, और यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप है वेट एंड ब्लॉक स्टेट। हम लोगों ने पढ़ा था सिस्टम कॉल्स जो होते हैं दो टाइप के होते हैं, सीपीयू टाइम और आईओ टाइम। जब भी कोई प्रोसेस सीपीयू को मिलता है तो ज़रूरी तो नहीं कि उस, उसको सिर्फ सीपीयू की ही ज़रूरत है, कुछ कैलकुलेशंस ही करने हैं, हो सकता है उसको आईओ डिमांड है उसकी। तो आईओ जब डिमांड आएगी तो सीपीयू तो उस टाइम पे वो उसको लेके कुछ उसको करना है नहीं, सीपीयू तो बोलेगा जाओ जाके आईओ परफॉर्म करो। तो उस टाइम पे जो है सीपीयू क्या करेगा, उस प्रोसेस को वेटिंग और ब्लॉक स्टेट में आ जाएगा वो प्रोसेस, और उसके बाद जो है वो अपना वो जो भी प्रोसेस है वो अपना आईओ कंप्लीट करेगा और जैसे ही उसकी प्रोसेस की जो आईओ कंप्लीट हो जाएगी वो वापस से ready state में चला जाएगा। यहाँ पर ये नोट करने की है कि जब जो प्रोसेस को आईओ की डिमांड है वो process wait and block state में जाएगा और जब उसकी आईओ कंप्लीट हो जाएगी तो वो वापस से रनिंग स्टेट में नहीं जाएगा, वो जाएगा ready state में। और उसके बाद फिर जो भी हमने शेड्यूलिंग एल्गोरिदम यूज़ किया हुआ है उसके बेसिस पे जो है शेड्यूल होगा प्रोसेस और सीपीयू को मिलेगा। ये सब जो है हम लोग आगे की वीडियोस में जो है देखेंगे, शेड्यूलिंग एल्गोरिदम एक्सेट्रा। तो ये जो है हमारा बेसिक स्टेप्स है। एक और इम्पॉर्टेंट ये है कि जब भी हमारा कोई भी प्रोसेस क्रिएट होता है, मीन्स हमारा सेकेंडरी मेमोरी, ये भी जो है हमारा मेन मेमोरी ही है। ओके, तो जब भी हमारा प्रोसेस क्रिएट होता है हम लोग जो है उस प्रोसेस को कुछ एड्रेस प्रोवाइड करते हैं, कुछ रिसोर्स देते हैं। मीन्स हमारा जो है उस प्रोसेस का प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक जो है क्रिएट होता है। उस प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक में उस प्रोसेस की आईडी और वो कौन से स्टेट में है वो सब जो है लिखा रहता है। और जब वो प्रोसेस जो है टर्मिनेट हो जाता है तो वो उससे जो हम लोग वो रिसोर्स और वो जो एड्रेस जो है उससे वापस ले लेते हैं। तो गाइस ये प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक का जो कॉन्सेप्ट है हम लोग अपने आगे की वीडियो में अच्छे से देखेंगे। यहाँ पे बस इतना समझ लीजिए कि जब प्रोसेस क्रिएट हुआ तो उसको जो भी एड्रेस मिलेगा प्रोसेस के टर्मिनेशन के टाइम पे हम लोग उससे वो एड्रेस ले लेंगे, क्योंकि जो हमारा रैम जो है, जो हमारा मेन मेमोरी है वो लिमिटेड है। हम लोग इसी तरीके से जो है एड्रेस प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो जब उसे उसके कंप्लीट हो जाने के पर हम लोग उससे वो एड्रेस ले लेते हैं। तो यहाँ पे ये इतना सारा कॉन्सेप्ट हो गया इस process states का। दो और states हैं वैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक और स्टेट जो है ऐड किया है मैंने, सस्पेंड ready state. अब इस स्टेट में क्या होता है, कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल है।
ऐसा भी तो हो सकता है ना कि हमारे ready state में जब long term scheduler ने सेकेंडरी मेमोरी से मेन मेमोरी में जो प्रोसेस को लाया है उतना तक तो ठीक है, मेन मेमोरी हमारा लिमिटेड है, ये याद रखना है। इसी टाइम पे जब हमारा जो है ये ready state जो है फुल हो गया, उस टाइम पे न्यू स्टेट में कोई एक हाई प्रायोरिटी वाला प्रोसेस आ गया, तो long term scheduler क्या करेगा, उसको जल्द से जल्द क्या करना है, इसका काम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोसेस को जो है ready state में लाना इसका काम है। तो ये क्या करेगा, ये तो जो हाई प्रायोरिटी वाला प्रोसेस जो होता है वो operating system का प्रोसेस होता है, तो उसको तो तुरंत जो है ready state में लाना है, लेकिन हमारा ready state जो है वो फुल है। तब क्या होगा, हमारा जो ready state का प्रोसेस है उसको हम लोग क्या करेंगे, सस्पेंड ready state में भेज देंगे। अब ये सस्पेंड ready state में हमारा कुछ प्रोसेस जो है जो लो प्रायोरिटी वाला होगा वो वेट करेगा और हाई प्रायोरिटी वाला प्रोसेस जो है वो ready state में आ जाएगा। उसके बाद फिर वो जो है एग्जीक्यूशन के लिए जाएगा। और जैसे ही जो है हमारा ready state की जो स्पेस है अगर वो अवेलेबल हो जाएगी तब जो है वो जो प्रोसेस है वो रिज्यूम होगा। तो ये बस इतना सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट है। और दूसरा जो स्टेट है वो है suspend wait state. Suspend wait state में भी वही चीज़ है जो सस्पेंड ready state में था। जब हम लोगों का प्रोसेस जो है वो रनिंग स्टेट में आया, उसको आईओ की रिक्वेस्ट हुई तो वो आ गया वेट और ब्लॉक स्टेट में, और सिंपल जब आईओ कंप्लीट हो गया तो वो ready state में चला गया। लेकिन इस टाइम पे क्या होगा ना, कोई ऐसा केस भी हो सकता है कि हमारा जैसे ही प्रोसेस ready state में आया, रनिंग स्टेट में गया और उसको तुरंत जो है आईओ की रिक्वेस्ट आई, आईओ की डिमांड कर रहा है वो प्रोसेस, तो वो तुरंत चला जाएगा वेट एंड ब्लॉक स्टेट में। पहला प्रोसेस P1 जो है वो ब्लॉक हो गया, आईओ की रिक्वेस्ट आई उसको, तो दूसरा प्रोसेस P2 को भी जो है आईओ चाहिए तो वो, तो भी वो वेट एंड ब्लॉक स्टेट में आ गया। इसी तरीके से हमारे पास जितने भी प्रोसेस है जो सीपीयू को मिल रहे हैं वो सभी के सभी को जो है आईओ चाहिए। तो क्या होगा, इस तरीके से सभी के सभी जो है आईओ रिक्वेस्ट लेकर के वेट एंड ब्लॉक स्टेट में आ जाएगा। तो ये भी जो है हमारा मेन मेमोरी है, ये भी हमारा फुल हो जाएगा। जब ये हमारा फुल हो जाएगा तो जब नेक्स्ट प्रोसेस आएगा रनिंग स्टेट में, तब उसको भी अगर आईओ चाहिए तो वो तो यहाँ पे नहीं आ पाएगा। ओके, तो सीपीयू उस टाइम तो हमारा आइडल हो सकता है। तो उस केस में क्या होगा, हमारा जो वेट स्टेट में जो भी प्रोसेस है उसकी आईओ कंप्लीट जो हो चुकी है उसको, उस प्रोसेस को हम लोग क्या करेंगे, सस्पेंड वेस्ट वेट में ले आएंगे। सस्पेंड वेट में जो है आईओ, मतलब ऐसा नहीं है कि आईओ कंप्लीट हो चुकी है, आईओ कंप्लीट हुआ है या फिर नहीं भी हुआ है तो भी हम लोग क्या करेंगे, उसको सस्पेंड वेट में ले आएंगे। इस कॉन्सेप्ट को जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। अभी फ़िलहाल इतना समझिए कि जब वेट स्टेट भर जाएगा तब हम लोग क्या करेंगे, सस्पेंड वेट में ले आएंगे। वेट स्टेट कैसे भरेगा, सभी प्रोसेस को आईओ की रिक्वेस्ट आएगी तो वेट स्टेट भर जाएगा, तो उसके बाद और उससे वजह से वो सस्पेंड वेट में आ जाएगा। जब इसके नेक्स्ट पे वेट स्टेट जो है उसकी जो है उसके पास अगर स्पेस आएगा तब सस्पेंड वेट की जो प्रोसेस है वो चला जाएगा, वो रिज्यूम हो जाएगा, दोबारा चला जाएगा वेट एंड ब्लॉक स्टेट में। ऑलराइट, यहाँ तक का कॉन्सेप्ट क्लियर है। जैसे फिर वो वेट एंड ब्लॉक स्टेट में जाएगा, फिर वो अपना आईओ का जो भी अगर उसके पास बचा हुआ आईओ होगा उसको करना होगा या नहीं करना होगा, तो उसके बाद वो अपना कंप्लीट करके जो है आईओ कंप्लीशन के बाद जो है ready state में चला जाएगा। अब इस टाइम पे एक दूसरा कॉन्सेप्ट ये है कि अगर वेट स्टेट हमारा खाली ही नहीं हुआ, हमारा पास जो है जो भी प्रोसेस है वो आते जा रहे हैं मेन मेमोरी रनिंग स्टेट में, उसके बाद वेटिंग स्टेट में, और उसके बाद हम लोग सस्पेंड वेट में भेज रहे हैं, और वापस जो रिज्यूम वाला जो हमारा यहाँ पे ये जो लाइन है ये एग्जीक्यूट ही नहीं हो पा रहा है क्योंकि वेट स्टेट बार बार भरते जा रहा है, सारा प्रोसेस आईओ ही की रिक्वेस्ट कर दे रहा है। तो इस टाइम पे जो भी हमारा प्रोसेस रहेगा इसको काफ़ी लंबे टाइम के लिए जो है यहाँ पे सस्पेंड वेट में वेट करना पड़ सकता है, तो स्टारवेशन की प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, सस्पेंड वेट से, ये क्या है ना, ये सेकेंडरी मेमोरी है। ओके, सेकेंडरी मेमोरी में इसके पास बहुत सारा स्पेस है गाइस, ये भी जो है सेकेंडरी मेमोरी है। तो हम लोग इसमें प्रोसेस को रख तो सकते हैं लेकिन ज़्यादा देर वेट तो नहीं करा सकते क्योंकि स्टारवेशन की प्रॉब्लम आ जाएगी। तब हम लोग क्या करेंगे ना, इनसे जो प्रोसेस जो भी है उसको हम लोग भेज देंगे सस्पेंड रेडी में। मीन्स प्रोसेस कंप्लीट तो कर चुका है अपना आयो, लेकिन अभी भी वो सस्पेंड है क्योंकि वो वापस नहीं जा पा रहा है। तो जब वो प्रोसेस यहाँ पे सस्पेंड ready state में आ जाएगी, ये भी सेकेंडरी मेमोरी है तो यहाँ पे जो है स्पेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उसके बाद फिर अगर वो रिज्यूम होगा तो वो ready state में चला जाएगा और इस तरीके से जो है फिर से शेड्यूल होके वो रनिंग स्टेट में जाएगा। तो ये जो है पूरा कॉन्सेप्ट है process State Transition Diagram का। और हाँ, one more important thing is that कि प्रोसेस जो है वेट स्टेट से जो है सस्पेंड वेट में लाता है, मीन्स मेन मेमोरी से प्रोसेस सेकेंडरी मेमोरी में आ रहा है। तो ये काम कौन कर रहा है, ये काम कर रहा है हमारा middle term scheduler. Middle term scheduler क्या कर रहा है, हमारे जो है वेटिंग स्टेट से प्रोसेस को सस्पेंड वेट में ला रहा है। और यहाँ पर भी जो है हमारे ready state से, से जो प्रोसेस जो है सस्पेंड रेडी में आ रहे हैं, तो यहाँ पे भी प्रोसेस मेन मेमोरी से सेकेंडरी मेमोरी में आ रहे हैं, तो यहाँ पे भी जो है ये काम middle term scheduler का है। हो गया। तो ये था हमारा process state transition diagram. Guys मैं एक बार क्विक रिवीजन करा देती हूँ। सबसे पहले जो है हमारा प्रोसेस न्यू स्टेट में आया, न्यू स्टेट से वो ready state में गया। न्यू स्टेट हमारा सेकेंडरी मेमोरी है, ready state मेन मेमोरी में आया और ये काम करा रहा है long term scheduler जो न्यू स्टेट से ready state में प्रोसेस को ला रहा है। फिर उसके बाद ready state से प्रोसेस जो है वो रनिंग स्टेट में जाएगा। रनिंग स्टेट क्या है, मीन सीपीयू। ओके, तो ये काम कौन कर रहा है, ये काम कर रहा है हमारा short term scheduler. तो according to our scheduler scheduling algorithm जो भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसके हिसाब से प्रोसेस जो है वो सीपीयू को मिलेगा और फिर वो अपना सीपीयू टाइम जो है, जो भी उसको टाइम लगेगा, जो भी उसमें इंस्ट्रक्शन लिखी हुई वो परफॉर्म करके टर्मिनेट हो जाएगा। अगर इस टाइम पे ready state में सॉरी अगर इस टाइम पे जो है कोई भी हाई प्रायोरिटी वाला प्रोसेस जो है ready state में आ जाए तब क्या होगा, सीपीयू में जो भी प्रोसेस जो एग्जीक्यूट हो रहे हैं वो हम लोग उसको स्विच कर देंगे और ready state में वापस भेज देंगे और हाई प्रायोरिटी वाले प्रोसेस को रनिंग में स्टेट में भेज देंगे। और अगर दूसरा केस है टाइम क्वांटम का कि अगर हमारे पास जो टाइम क्वांटम है प्रोसेस की अगर वो जो है ख़त्म हो जा रही है तो भी हम लोग वापस से ready state में भेज देंगे। ओके, ये है नेक्स्ट है वेट एंड ब्लॉक स्टेट। इसमें क्या है, जब प्रोसेस को आईओ की रिक्वेस्ट हो रही है तो वो प्रोसेस जो है वेट एंड ब्लॉक स्टेट में आ रहा है। जब उसकी आईओ कंप्लीट हो जा रही है तो हम लोग वापस से प्रोसेस को ready state में भेज रहे हैं। नेक्स्ट है suspend ready state. Suspend ready means जब हम लोग का प्रोसेस में सॉरी जब हम लोगों को ready state में ready state फुल हो जाता है और न्यू स्टेट से जो है हमारे प्रोसेस जो है नहीं आ पाते, क्योंकि अगर न्यू स्टेट में हमारे पास कोई हाई प्रायोरिटी वाले प्रोसेस है तो नहीं आ पाएंगे क्योंकि हमारा ready state फुल है। तो उस टाइम पे हम लोग अपना ready state के कुछ प्रोसेस को जो है सस्पेंड रेडी में भेज देते हैं, जगह हमारी खाली हो जाती है, जिसकी वजह से हम लोग उस वीआईपी प्रोसेस को जो है ready state में ले आते हैं और फिर जब हमारे पास जगह अवेलेबल हो जाती है तब उस प्रोसेस को हम लोग रिज्यूम कर देते हैं। यहाँ पर भी सस्पेंड वेट में भी जो है सेम ही कॉन्सेप्ट है। वेट एंड ब्लॉक स्टेट अगर हम जब हमारा फुल हो जाता है तब हम लोग उसको सस्पेंड वेट में भेज देते हैं और जब हमारा वेट एंड ब्लॉक स्टेट में जगह वापस आ जाती है मेमोरी की तो हम लोग उसको फिर से रिज्यूम कर देते हैं। लेकिन अगर हमारा वेट एंड ब्लॉक स्टेट जो है काफ़ी लंबे टाइम के लिए खाली नहीं हो पा रहा है तो हम लोग काफ़ी देर के लिए सस्पेंड वेट में प्रोसेस को नहीं रख सकते क्योंकि स्टारवेशन की प्रॉब्लम होगी। तो उस टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, प्रोसेस को सस्पेंड वेट से सस्पेंड ready state में भेज देते हैं। तो इसका मतलब प्रोसेस ने अपनी आईओ कंप्लीट की हुई लेकिन अभी भी वो सस्पेंडेड है। तो I hope guys आप लोग को ये जो है process state transition diagram जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो गाइज आई होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस के साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much guys for watching this video.